नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे न्यूज़ यूट्यूब चैनल पर। एक बार फिर हाजिर हुए हैं बड़ी अपडेट के साथ लाखों कर्मचारी पेंशन भोगियों को बड़ी राहत की खबर लेकर। जी हाँ दोस्तों, हाईकोर्ट का एक अहम फैसला आया है जो हमारे कर्मचारी है उन सभी के पेंशनों के हक में। तो दोस्तों पूरी खबर क्या है वही हम आपको इस वीडियो के माध्यम से डिटेल से बताते हैं। जुड़े रहिए दोस्तों हमारे साथ इस वीडियो के लास्ट तक। अगर आपने हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। जो भी न्यूज आती है उसका नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंच के। तो दोस्तों बिना किसी देरी के हम वीडियो को स्टार्ट करने जा रहे हैं। क्या है हाई कोर्ट का फैसला, वही हम आपको इस वीडियो के माध्यम से डिटेल से बताएंगे। दोस्तों हिमाचल प्रदेश की हाई कोर्ट ने एक बार फिर कर्मचारियों को बड़ी राहत दी है। हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट ने वर्ष 2003 के बाद नियमित होने वाले कर्मचारियों को तीन महीने के अंदर जीपीएफ नंबर देने के आदेश जारी किए गए हैं। न्यायाधीश सत्यन वैद्य ने मित्र देव ने यह फैसला सुनाया गया है। जी हाँ दोस्तों, इसमें हम आपको बताते हैं कि 2006 में राज्य सरकार ने नियमों में संशोधन किया था। जिन कर्मचारियों की सेवा 15 मई 2003 के बाद नियमित की गई थी वे पुराने पेंशन के हकदार नहीं हैं। उन्होंने अंशदायी पेंशन योजना के तहत पेंशन का, का लाभ दिया जाएगा और इसके बाद मामला हाईकोर्ट पहुंचा है। याचिकाकर्ता की ओर से दलील दी गई है कि याचिकाकर्ता वर्ष दो हज़ार उन्नीस सौ इक्यानवे में दैनिक वेतन भोगी के तौर पर वन विभाग करसोग के तैनात हुआ था। पहली जनवरी 2022 में उसे वर्क चार्ज प्रदान किया गया था। उनकी सेवाएं वर्ष 2006 में नियमित की गई थी। ऐसे में वर्ष 2002 में उनकी नियमितीकरण की अवधि पेंशन के लिए गिनी जानी चाहिए थी। इस पर हाईकोर्ट ने क्या कहा है, याचिकाकर्ता को पेंशन का लाभ न दिया जाना भारतीय संविधान के अनुच्छेद 14 और 16 का सरासर उल्लंघन है। सुप्रीम कोर्ट के निर्णय जो आ, का हवाला देते हुए कहा है कि वर्क चार्ज से नियमित करण की अवधि और पेंशन व अन्य सेवावर्ती लाभ के लिए गिनी जाएगी। प्रदेश हाईकोर्ट ने वर्क चार्ज सेवा अवधि को जीपीएफ नंबर देने व पेंशन के लिए आंकलन के आदेश जारी किए गए हैं। इसमें जो न्यायाधीश है उसने तीन महीने के भीतर जीपीएफ नंबर दिया जाएगा और साथ ही जब वर्क चार्ज की अवधि पेंशन के लाभ दिए जाने के लिए गिना जाएगा तो वह स्वाभाविक है कि उनकी जो सेवाएं हैं पेंशन नियम से संसाधित होगी। दोस्तों वहीं याचिकाकर्ता को अंशदायी पेंशन योजना के अंतर्गत लाने वाले विभाग के आदेश को खारिज कर दिया गया है। ये थी आज की मैं लेटेस्ट अपडेट। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। तो मिलेंगे जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को हमारी ओर से दोस्तों जय हिंद, जय जवान, जय किसान।